एवरीवन, आज हम देखेंगे thyroid ग्रंथि। तो जो यहाँ पे thyroid है, ये thyroid ग्रंथि यहाँ पे स्मॉल में है, इसे हम विस्तार से देखें तो इसकी संरचना ये है। ये एक प्रकार से दो पालियों में विभाजित होती है और इन दोनों को जो जोड़ के रखने वाला भाग होता है इसे हम बोलते हैं इस्थमस। और इसी को हम और डिटेल में जानें तो ये है, ये हो जाएंगे हमारे लैरिंग्स और ये एक प्रकार से श्वसनिका, ये ट्रैकिया, और इसी के आउट साइड होती है, एक प्रकार से चिपकी हुई होती है कौन, thyroid ग्रंथि। जो ये thyroid ग्रंथि होती है इसकी कुछ विशेषता होती है कि इसका जो रंग होता है वो कैसा होता है, पूरा लाल रंग का होता है। और इसकी आकृति एच शेप की होती है, मतलब एच के आकार की होती है। और ये द्विपालित भी होती है और तितली के समान भी इसकी आकृति होती है। अब हम बात करेंगे जो thyroid ग्रंथि है, इससे जो thyroid ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन्स हैं उनकी बात करेंगे। लेकिन जो हार्मोन्स को जानने से पहले हम देखें कि जो thyroid ग्रंथि होती है उसमें कुछ प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, फॉलिकुलर सेल्स या पुटिकी कोशिका। मतलब कि जो इस ग्रंथि में पुटिकी कोशिकाएं मिलती हैं और ये पुटिकी कोशिकाएं क्या करती हैं, तो दो प्रकार के हार्मोन का स्रावण करती हैं। तो वो दो हार्मोन कौन-कौन से होते हैं, चलिए अब हम जानेंगे। तो उन हार्मोन में शामिल है पहला ट्राई आयोडोथायरोनिन, जिसे हम बोलते हैं टी थ्री, और दूसरा है टेट्रा आयोडोथायरोनिन टी फोर, या इसे बोलते हैं थायरोक्सिन। अब जब हम इन दोनों में देखते हैं तो इनमें जैसे कि जो ट्राई आयोडो और टेट्रा आयोडो है ना, तो इन दोनों में क्या सिमिलैरिटी है कि जो यहाँ पे जो आयोडो यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तो यहाँ पे ट्राई आयोडो का मतलब क्या होगा, एक प्रकार से तीन आयोडीन, और यहाँ पे टेट्रा आयोडो का मतलब क्या होगा, एक प्रकार से चार आयोडीन। मतलब कि हम कह सकते हैं कि टी फोर व टी सॉरी टी थ्री व टी फोर के संश्लेषण के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है। इसलिए तो कहते हैं ना कि जो आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए। क्यों खाना चाहिए? क्योंकि आयोडीन युक्त नमक, क्योंकि हमारे शरीर को कुछ मात्रा में आयोडीन की ज़रूरत होती है। और क्यों है? क्योंकि आयोडीन की सहायता से ही जो thyroid ग्रंथि होती है वो अपने हार्मोन बना पाती है। और thyroid ग्रंथि के हार्मोन कौन-कौन से हैं? तो यही ट्राई आयोडोथायरोनिन और टेट्रा आयोडोथायरोनिन। जो thyroid ग्रंथि होती है उसमें पुटिकी कोशिका के साथ साथ एक और कोशिका पाई जाती है जो कि है परिपुटिकी कोशिका, या जिसे हम बोलते हैं पैराफॉलिकुलर सेल। और इस कोशिका से भी एक और हार्मोन रिलीज होता है जिसको हम बोलते हैं टी सी टी। इसका फुल फॉर्म होता है थायरोकैल्सीटोनिन। तो इस प्रकार से जो thyroid ग्रंथि है उसमें दो प्रकार की कोशिका पाई जाती हैं, पुटिकी कोशिका जिससे दो प्रकार के हार्मोन निकलते हैं टी थ्री और टी फोर। उसी प्रकार से एक और कोशिका पाई जाती है परिपुटिकी कोशिका, जिससे हार्मोन रिलीज होता है टी सी टी, थायरोकैल्सीटोनिन। इन कोशिकाओं को हम और डिटेल में समझें तो डायग्राम के माध्यम से देख सकते हैं कि जो thyroid ग्रंथि है इसके अंतर्गत ये जो पाई जा रही है पुटिका के रूप में, ये एक प्रकार से क्या हो जाएगी, पुटिकी कोशिका या फॉलिकुलर सेल हो जाएंगे। और इन्हीं से क्या रिलीज होता है, टी थ्री व टी फोर।
और इन्हीं के साथ साथ जो पुटिकी कोशिका होती है उनके आइट साइड जो कम संख्या में होती है, ये छोटी छोटी, ये क्या होती है? परिपुटिकी कोशिका या पैराफॉलिकुलर सेल, जिससे कि क्या रिलीज होता है? टी सी टी या थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन रिलीज होता है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे जो टी थ्री व टी फोर है इसके कार्यों के बारे में। इसके कार्य में जाने तो बी एम आर मतलब कि बेसल मेटाबॉलिक रेट, इसे हम एक प्रकार से क्या कह सकते हैं? आधारीय उपापचयी दर का नियंत्रण। इसका मतलब है कि जो उपापचय, इसका मतलब क्या है कि शरीर के अंदर पदार्थों का बनना, शरीर के अंदर पदार्थों का टूटना, तो इसे क्या कहते हैं हम? आधारी उपापचयी दर। अब इसमें जो उपापचय आता है इस, इसका क्या मतलब होता है कि यह एक न्यूनतम दर होती है जो कि किसी जीव में, इसका मतलब क्या है कि किसी जीव में कार्बोहाइड्रेट बनते हैं, वसा बनते हैं और प्रोटीन बनते हैं, ये टूटते रहते हैं, तो इनका बनना और टूटना क्या कहलाता है? उपापचय। या इसी को हम कहते हैं कि उपापचय की दर को नियंत्रित करने का कार्य किसका होता है? टी थ्री व टी फोर का। एक और कार्य देखिए हम टी थ्री व टी फोर के, तो ये वृद्धि वृद्धि में भी सहायक होता है, लेकिन ये वृद्धि दोनों प्रकार की करवाता है, शारीरिक व मानसिक। जैसे कि हमने पीयूष ग्रंथि के कार्य में जाना था, तो जो पीयूष ग्रंथि के हार्मोन थे वो सिर्फ शारीरिक वृद्धि करवाते थे, और जो यहाँ पे thyroid ग्रंथि के हार्मोन है वो शारीरिक के साथ साथ मानसिक वृद्धि भी करवाते हैं। इसी के और कार्य में देखें तो ये आर्तव चक्र का नियंत्रण करता है किनमें? महिलाओं में। इसी के साथ ये आरबीसी का उत्पादन भी बढ़ाता है, मतलब कि जो रेड ब्लड सेल होती हैं इनके निर्माण में एक प्रकार से सहायक होते हैं। और जो thyroid ग्रंथि के हार्मोन होते हैं ये जल व विद्युत अपघटन का भी नियंत्रण करते हैं। अब यदि मान लो कि जो टी थ्री व टी फोर हार्मोन है इनका अल्प स्त्रवण या कमी होने लगे, जिसे हम बोलते हैं हाइपोथायरॉयडिज्म, तो ये होने लगे तो क्या होता है देखेंगे हम, यदि बच्चों में इनकी कमी हो जाए तो क्या होगा? तो बच्चों में जो टी थ्री व टी फोर इसकी कमी हो जाती है तो एक क्रेटिनिज्म नामक रोग होता है। इसमें क्या होता है? तो इससे बच्चों में जो शारीरिक व मानसिक विकास है वह रुक जाता है। अब शारीरिक वृद्धि रुक जाती है, विकास रुक जाता है, उससे क्या होता है कि बच्चों में बौनापन होता है। और जब मानसिक विकास रुक जाता है तो उससे क्या होता है, बुद्धिमत्ता कम हो जाती है, मतलब कि मानसिक एक प्रकार से बुद्धि एक प्रकार से कम हो जाती है, जो बच्चा होता है उसकी सोचने समझने की क्षमता एक प्रकार से कम हो जाती है। और मान लो वयस्क में कम हो जाए तो तब क्या होता है कि वयस्क में कम हो जाते हैं, ये अल्पस्राव होता है, तो एक रोग होता है जिसे हम बोलते हैं मिक्सोडीमा। अब मिक्सोडीमा में क्या होता है, इसे हम बोलते हैं, इसी रोग को गल रोग भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि अब इसमें तो शारीरिक वृद्धि एक प्रकार से रुकेगी नहीं, क्योंकि अब जितना बढ़ना था उतना तो वो बढ़ चुके हैं ना, अब एकदम से कम तो हो नहीं जाएंगे। तो इसमें क्या होता है कि तो इससे क्या होगा कि जो वयस्क है उनकी तर्क वितर्क करने की क्षमता कम हो जाती है, मतलब कि उन्हें चीज़ें अच्छे से याद नहीं रह पाती और वो विचार करने में एक प्रकार से असमर्थ हो जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि मान लो कि वयस्क में यदि टी थ्री व टी फोर का अल्प स्रावण होता है तो जो वयस्क है उनमें मिक्सोडिमा रोग होता है और बच्चों में क्रेटिनिज्म रोग होता है। अब यदि हम जानें कि जो टी थ्री व टी फोर की कमी क्यों हुई थी, क्योंकि आयोडीन या आई टू की कमी से, मतलब क्या कि हमारे शरीर में यदि आयोडीन की कमी होती है उसके कारण जो टी थ्री व टी फोर की भी कमी होती है। इसलिए तो कहते हैं ना कि आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए, जिससे कि शरीर में जो आयोडीन की कमी ना हो और आयोडीन थोड़ा थोड़ा मिलता रहे, जिससे कि टी थ्री व टी फोर बनते रहें। अब मान लो आयोडीन की कमी हो जाए, अब आयोडीन किससे मिलता है? एक प्रकार से नमक से मिलता है ना, इसकी कमी हो जाएगी तो क्या टी थ्री व टी फोर बनेंगे? तो नहीं बनेंगे, इसके कारण टी थ्री व टी फोर की कमी हो जाएगी।
तो इस कंडीशन में जो रोग होता है उसे हम क्या बोलते हैं? गाइटर रोग या घेंघा रोग या गलगंड रोग। इसमें क्या होता है कि गला बहुत बड़ा हो जाता है और गर्दन फूल जाती है।
नेक्स्ट क्या है कि thyroid ग्रंथि के नष्ट होने के कारण टी थ्री व टी फोर की कमी। अब इसमें क्या होता है कि मान लो thyroid ग्रंथि स्वप्रतिरक्षा रोग के कारण नष्ट हो जाती है। होता है ना कि ऐसा रोग जिसमें कि खुद का प्रतिरक्षा तंत्र खुद की कोशिकाओं को नष्ट कर देता है या मार देता है, तो उसी को क्या कहते हैं? स्वप्रतिरक्षा रोग। तो मान लो हमारे स्वप्रतिरक्षा रोग के कारण जो thyroid ग्रंथि नष्ट हो जाए और तो उससे कारण क्या होता है, टी थ्री व टी फोर की कमी हो जाती है, जिसके कारण कौन सा रोग होता है? तो इसके कारण हाशिमोटो रोग होता है। इसी के साथ देखिए मान लो टी थ्री व टी फोर का अतिस्रावण हो जाए, जिसे हम बोलते हैं हाइपरथायरॉयडिज्म। इसके कारण क्या होता है कि जो एक्सोपैथेल्मिक गाइटर रोग होता है, या जिसे हम बोलते हैं ग्रेव रोग, या शॉर्टकट में बोलते हैं और गाइटर रोग होता है।
अब इससे क्या होता है कि जो शरीर में होता है बी एम आर बढ़ जाता है, जिसके कारण क्या होता है, शरीर का भार कम हो जाता है। और इसी का एक और लक्षण हो सकता है कि जो आंखें होती हैं वो उभरी हुई होती हैं। ये किसके लक्षण होते हैं? जो टी थ्री टी फोर का अतिस्रावण होता है। तो।